बिलम से चल रही है और बहुत धीरी गती से ठंड आ रही है लेकिन राजनीती गर्मी बड़ी तेजी से बढ़ रही है कल ही चार राज्यों के चुनाव नतीजा आये हैं बहुत ही उत्सावर्दक प्रणाम है यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ने मानवी के तल्यान के लिए कमिटेड है जो देश के उजवल भविश्य के लिए समर्पित है बिशेश कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाउं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूह के गाउं और शहर के युवां हर समूदाय के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब यह चार ऐसी महत्वकून जातियां है जिनका एमपावर्मेंट उनको भविश्य को सुनिशित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उसलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्षन मिलता है और जब गुड गवर्नन्स होता है पूर्मय तयां जन्हित के लिए समर्पन होता है तो एंटी इंकंबंसी ये शब्द इर्रेलेमेंट हो जाता है और हम लगातार ये देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकंबंसी कहें कोई उसे गुड गवर्नंस कहें कोई उसे राष्ट हित की जन हित की ठोश योजनाय कहें लेकिन ये लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जनादेश के बाद आज हम समसत के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस समसत भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अई तिहां से एक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कार करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद दवस्ताओं में कुछ कमिया महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा समसदों और विजिटर्स को भी मिडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आधर्णिय उप्राश्पति जी और आधर्णिय स्पीकर महोदय की नेप्तुत्व में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निग्रानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज ऐसे छोटी मुटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान आ देश ने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सब्त्र के प्रारम में विपक्ष के साथियों के साथ हमारी हमारा विचर विमर्ष होता है हमारी में टिमुन से चर्चा करती है मिलकर के भी सब के सह्यों के लिए हम हमेशा प्रार्फना करते हैं आगरह करते हैं एप इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई ह कर दिंग आ हमारे अप्र 돼요 और आपके माद्यम सब्सार वजहन कрь हमेशा हमारे सभी सामसदों से आगरह करता हूं लोक्तमत्र के मंदीर जन आकांग्छाओं के लिए विख्षित भारत की नीवत को अधिक मजबूत बनाने के लिए बहुत महत्वपूर मंच है मैं सभी मानने साउसदों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक साउसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत हुत्तम तत्व होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उससे मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगरे करता हूँ और अगर मैं वर्तमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूं तो जो विपक्ष में बैटे वुए साथी है ये उनके लिए गोल्डन ऑपरजुनिटी है इस सत्र में पराजय का गुशा निकालने की उजना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारात्मक्ता की प्रवुत्ति को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारात्मक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्ट कोण बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है और वो विपंच में है तो भी उनको एक अच्छे डवाज दे रहा हूं कि आईए सकारात्मक्ता विश्टार लेकर के आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर करके आईए हर किसे का भविश्ट उजवना है निराश होने की जरूत नहीं है लेकिन किपा करके बाहर के पराईजे का गुस्षा सदन में मत उतारना हताशा निराशा होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुन्न कुर करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत मनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुवों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोत के विले विरोत का तरीका छोड़िए देशित में सकारात्मक चीजों का साथ दिजिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमत बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं कर्बद्य प्रार्शना करता रहा हूं कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक दश्रिकोर्ण से भी कहना चाहता हूं कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारतपक्ता का संदेश के आपकी छभी नफरत की और नकारतपक्ता की बने वो लोकतंतर के लिए अच्छा नहीं है लोकतंतर में विपंश भी इतना ही महत्वपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोकतंतर की भलाई के लिए मैं फिर से एक मार अपनी भावना को प्रकट करता हूं पेंटी फोटी सेवन अब बेश विक्सित होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता है समाथ कि हर वर्ग में ये भाव पादा हुआ है कि बस आगे वड़ना है इस भावना को हमारे सभी मान्य सांसत समत आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्ते प्रार्तना है आप सब को भी साथ हो मेरी बहुत बहुत शुप कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद